आरएएस मुख्य परीक्षा में चाहे लोक प्रशासन हो चाहे दर्शन शास्त्र हो, कम किताबें पढ़ो लेकिन जो सामग्री है उसको आप बार बार पढ़ो, ठीक है, और हृदयंगम कर लो। जैसे कि हेनरी फेयोल है, और कुछ पढ़ो ही मत। हेनरी फेयोल प्रबंध के जनक है, पाँच तत्व बताए, छह गतिविधियाँ बताई, चौदह सिद्धांत दिए उन्होंने, और पद सोपान के दोष है उसको दूर करने के लिए लेवल जंपिंग यानी कि गैंग प्लैंक का जो फॉर्मूला है वो दिया था उन्होंने। इसके साथ ही जो हेनरी फेयोल है वो लोक प्रशासन निजी प्रशासन में कोई अंतर नहीं करते, यानी कि समानता के समर्थक। ये हो गया हेनरी फेयोल। टेलर वैज्ञानिक प्रबंधन की नींव रखी। उन्होंने कहा कोई भी जो कार्य है उसका विज्ञान विकसित करो, यानी कि काम को वैज्ञानिक तरीके से करो। वैज्ञानिक तरीके से कैसे होगा, कर्म भर्ती जो है वो वैज्ञानिक तरीके से करो, कुशल जो कार्मिक है उनका चयन करो, काम का बंटवारा करो। मानसिक क्रांति यानी दोनों प्रबंध और श्रमिक जो है वो विरोधी नहीं है, दोनों के जो हित है एक दूसरे के पूरक है। आदेश की एकता का विरोध करते हैं, वो कहते हैं कोई भी संगठन के अंदर एक अधीनस्थ बहुत सारे जो बॉस है उनसे निर्देशन और नियंत्रण प्राप्त करेगा, और इसको नाम दिया था कार्यात्मक विशिष्टीकरण। तो अब वापस शॉर्ट के अंदर बताऊं तो टेलर का वैज्ञानिक प्रबंधन क्या है। टेलर का वैज्ञानिक प्रबंधन विज्ञान पर आधारित, विज्ञान पर आधारित एक दर्शन है जो वैज्ञानिक तरीकों से चयन, प्रशिक्षण, कार्यविधियों का मानकीकरण और कार्यात्मक विशिष्टीकरण पर जोर देता है। अब बताओ कितना संक्षेप में आपने समझ लिया। मानववाद एल्टन मेयो के द्वारा प्रतिपादित वह विचारधारा जो ये मानती है कि संगठन एक खुली प्रणाली है, बंद प्रणाली नहीं है, आपस के अंदर इंटरेक्शन होता है, अनौपचारिक संबंधों पे जोर है, सामाजिक जो भागीदारी है उस पे जोर है, अधीनस्थों की भागीदारी पे जोर है, नेतृत्व पे जोर है। तो लोक प्रशासन में रटना नहीं है, जो विचारक है उसके मूल भाव को समझना है कि शास्त्रीय विचारधारा बंद प्रणाली में विशेष बात जोर देती है, पर्यावरण पे जोर नहीं देती है, मानव संबंध इस पे जोर देती है। व्यवहारवाद है ना, व्यवहारवाद क्या है, मानव व्यवहार के वैज्ञानिक तरीके से अध्ययन पे जोर देती है, ठीक है, अंत्य निर्भरता पे जोर देती है, अनौपचारिकता पे जोर देती है, संप्रेषण कम्युनिकेशन पे जोर देती है। तो चार चार पॉइंट इस तरीके से तैयार करो कि दोबारा बार बार पढ़ने की जरूरत ही नहीं रहे। शॉर्ट के अंदर चार चार point. Herbert Simon, Herbert Simon कहते हैं लोक प्रशासन के अंदर निर्णय लेना यानी डिसीजन मेकिंग ही सबसे महत्वपूर्ण है। अब निर्णय क्या है, दो या दो से यानी चॉइस, दो चॉइस तो कम से कम होनी, दो या दो से अधिक विकल्पों में से एक विकल्प का चयन बुद्धिमत्ता के साथ में करना निर्णय है। निर्णय क्या है, निर्णय आप ऐसा नहीं ले सकते जिससे आप सबको संतुष्ट करें, तो निर्णय ऐसा लिया जाएगा जो ठीक ठाक पर्याप्त रूप से संतोषजनक हो, सबको संतुष्ट नहीं कर सकते क्योंकि व्यक्ति के पास में ज्ञान की सीमा होती है, अधीनस्थों के जो काम है उनके व्यवहार की सीमाएं होती है, सब परिस्थिति जन्य बहुत सी प्रॉब्लम होती है, तो ऐसा निर्णय नहीं ले सकते जिसमें आप सबको संतुष्ट करें। यानी जैसे कि आर्थिक मानव जब निर्णय लेता है तो वो निर्णय ऐसे लेने की कोशिश करता है जिसका अधिकतम कम संसाधनों के अंदर अधिक रिजल्ट आए। लेकिन हर्बर्ट साइमन कहता है ऐसा निर्णय लिया जाना संभव नहीं है। प्रशासनिक जो मानव है वो निर्णय लेगा, वो कैसा निर्णय लेगा, वो पर्याप्त रूप से संतोषजनक ठीक ठाक निर्णय होगा। इस तरीके से आप चीज़ों को समझो। अब वापस मैंने बताया कि हर्बर्ट साइमन का क्या योगदान है, तो आप कहोगे हर्बर्ट साइमन निर्णय प्रक्रिया की बात करते हैं। निर्णय प्रक्रिया की वो तीन बात कर, तीन चरणों की बात करते हैं, तीन चरण लिख लो। फिर वो प्रशासनिक मानव की बात करते हैं, पर्याप्त रूप से संतोषजनक ठीक ठाक ऐसे निर्णय लेने चाहिए। इस तरीके से चीजों को समझो, है ना। यही बात मैं कहता हूं कि लोक प्रशासन के अंदर यही बात जो दर्शन शास्त्र में, यही बात हिस्ट्री में है। हिस्ट्री के अंदर जैसे कि आपने पढ़ा ब्रह्म समाज पढ़ा है ना, एक जैसा पैटर्न रखो कि ब्रह्म समाज राजा राम मोहन राजा राम मोहन राय द्वारा कोलकाता में स्थापित। अगर वही चीज स्वामी दयानंद आर्य समाज पूछ ले तो स्वामी दयानंद सरस्वती, सरस्वती द्वारा अठारह सौ पिचहत्तर में मुंबई में स्थापित एक, है ना। तो पैटर्न एक जैसा रखो। जैसे कि नदी है, चंबल नदी है, तो चंबल नदी आपने याद किया कि साहब इतने किलोमीटर लंबी, यहाँ से उद्गमित इन जिलों में बहती हुई यहाँ गिरती है, प्रमुख सहायक नदियाँ ये है, इन पे प्रमुख बांध ये है, ये दिमाग के अंदर बैठ गई बहु, है ना। और कोई फैक्ट है। अब चंबल के बजाय बनास पूछते हैं तो बनास के अंदर ही वही पैटर्न रखो। इसी तरीके से सपोज करो क्रांतिकारी है, आपने सागरमल गोपा पढ़ा है ना, जैसलमेर लिखे पहले लाइन जैसलमेर के अंदर जन्मे, ठीक है, ये ये किताबें लिखी जैसलमेर में, गुंडा राज, आज़ादी के दीवाने, जो शासक था उसका नाम लिखो, विरोध किया और बाद में जिंदा जला दिया गया। अब ये की बात सागरमल गोपा नहीं पूछ करके और कोई व्यक्ति पूछ ले तो कहाँ के थे, है ना, कहाँ जन्मे, कोई अखबार निकाला, कोई महत्वपूर्ण संस्था की स्थापना की, प्रजामंडल से जुड़े, गांधीवादी आंदोलन से जुड़े, सर्वोदय से जुड़े, है ना, या कोई बड़े पुरस्कार से सम्मानित, ठीक है, या आज़ादी के, आज़ादी के बाद के अंदर कोई महत्वपूर्ण पद पर रहे। तो इस तरीके से एक, एक जैसा पैटर्न रखो। बहुत बहुत धन्यवाद।